नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का और आज हम पढ़ेंगे मार्च 2024 के अंतर्राष्ट्रीय chronology को। इससे पहले जनवरी और फरवरी की जो chronology है उसमें वीडियोस हमारे पेंडिंग है, तो उनको भी हम जल्दी कंप्लीट करेंगे, लेकिन पहले हम मार्च की chronology को कंप्लीट करेंगे और उसके बाद में उन दोनों जो मैगजीन्स हैं उनको कवर किया जाएगा। तो ये मैगजीन मार्केट में आ चुकी है, आप ज़रूर से परचेज़ करें। और जिन लोगों के पास में भी ये अवेलेबल नहीं हो पाती है, कोई रिमोट एरियाज़ में है, तो वो इसका पीडीएफ जो है हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं, लेकिन वो आपको अभी नहीं मिल पाएगा। जब ये पूरी मैगजीन हम कंप्लीट कर लेंगे उसके बाद में उसका पीडीएफ अपलोड किया जाएगा, तो आप वहाँ से उसको देख सकते हैं। तो चलिए भाई आगे स्टार्ट करते हैं। आज की chronology में क्या-क्या चीज़ें हैं। फरवरी मंथ के currentaffairs यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। तो देखिए यहाँ सबसे पहले आपको ये जो दिख रहे हैं, ये एक बैंड है जिसका नाम है शक्ति बैंड, और इसका जो एल्बम है उस एल्बम को जो है <clears throat> एल्बम का नाम है दिस मोमेंट, उसको ग्रैमी अवार्ड दिया गया है। और उसमें भारतीय संगीतकारों का जो ये बैंड है पूरा, जिसमें आप ये देख सकते हैं शंकर एहसान लॉय है, और ये तबला वादक है जाकिर हुसैन, ये हरिप्रसाद चौरसिया हैं जो कि एक बांसुरी वादक है। तो इस प्रकार से पांच हस्तियां हैं जिनका ये पूरा बैंड है और इनको जो है ग्रैमी अवार्ड से नवाजा गया। तो ग्रैमी अवार्ड काफ़ी संगीत की दुनिया में काफ़ी बड़ा पुरस्कार है। आपने टेलर स्विफ्ट का नाम सुना होगा, तो उनका जो एल्बम है उसको सर्वश्रेष्ठ एल्बम का पुरस्कार इसमें ग्रैमी पुरस्कार में दिया गया है। फिर देखिए राजस्थान का बजट जो है, अंतरिम बजट, इसको हम बहुत डिटेल से पढ़ेंगे प्रादेशिक परिदृश्य में। rpsc के आपके जो भी एग्जाम्स होते हैं वहाँ पर प्रादेशिक परिदृश्य आप लोगों के लिए पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है। वहाँ से काफ़ी सारे क्वेश्चंस जो है पुट होते हैं, तो आप उसको ज़रूर से देखिएगा जब वो वीडियो आएगा। यहाँ देखिए भारत रत्न जो है पांच हस्तियों को दिया गया है। कर्पूर कर्पूरी ठाकुर, इनका नाम तो आपने सुना था, हमने पहले वाली मैगजीन में पढ़ चुके हैं हम, उनका काफ़ी पहले ही नाम डिक्लेयर कर दिया गया था। उसके अलावा एम एस स्वामीनाथन जो ग्रीन रेवोल्यूशन से संबंधित हैं, चौधरी चरण सिंह, पी वी नरसिम्हा राव और लाल कृष्ण आडवाणी जी, इन सभी को जो है भारत रत्न देने की, पांच हस्तियों को भारत रत्न देने की घोषणा की गई है। तो पांचों के नाम आपको पता होने चाहिए। फिर देखिए ज्ञानपीठ पुरस्कार जो कि साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है। आपको पता होगा कि हमारी जो 22 भाषाएं हैं, क्योंकि मैं ऐसा इसलिए बोल रही हूँ कि हमने कई बार इतने सालों से हम मैगज़ीन पढ़ रहे हैं, तो ये चीज़ें तो अब हमको थोड़ा सा ध्यान में रहती है कि किस क्षेत्र में कौन सा पुरस्कार दिया जाता है। तो ज्ञानपीठ पुरस्कार जो हमारी एट्थ शेड्यूल है, आठवीं अनुसूची है, उसमें जो 22 भाषाएँ हैं उसमें जो साहित्य रचना होती है उसको लेकर के ये पुरस्कार हस्तियों को दिया जाता है। इस बार गीतकार गुलजार जो कि उर्दू के अंदर अपनी जो नज़्म है वो लिखते हैं, और दूसरे हैं जगत गुरु रामभद्राचार्य जो कि संस्कृत भाषा के अलावा पूरी 22 भाषाओं का ज्ञान रखते हैं, उनको अपनी कृतियों के लिए ये ज्ञानपीठ पुरस्कार से नवाजा गया। तो इन दोनों लोगों के नाम आपको पता होने चाहिए। फिर देखिए दादा साहब फाल्के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव पुरस्कार भी इस बार वितरित किए गए हैं। कौन सी फिल्म को इसमें सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार किया, जैसे शाहरुख खान के जो जवान मूवी है उसको इसमें सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार दिया गया है। तो ये सब चीज़ें हम आगे और डिटेल में पढ़ेंगे। फिर देखिए ग्रैमी पुरस्कार मैंने आपको बताया पांच भारतीय संगीतकारों को दिया गया है। बाफ्टा पुरस्कार, ऑस्ट्रेलिया चौथी बार आईसीसी के अंडर 19 विश्व कप का विजेता बना है। चौथी बार ऑस्ट्रेलिया जो है आईसीसी अंडर 19 विश्व कप का विजेता बना और इस बार इसने जो है भारत को हराया है, यहाँ पे फाइनल में भारत को हरा करके ये चैंपियन बना है।
फिर देखिए आपको यहाँ पर एक फ़ोटो दिख रहा है, तो ये जो है एशियाई टीम है, भारतीय एशियाई टीम है, जो कि महिला बैडमिंटन एशियन टीम चैंपियन बन करके या स्वर्ण पदक जीत करके भारत के लिए लेकर के आई है। फिर खेलो इंडिया विंटर गेम्स, इनको हम आगे पढ़ेंगे। उच्च न्यायालय जो हमारे राजस्थान हाई कोर्ट है, वहाँ के नए मुख्य न्यायाधीश जो है उनको अपॉइंट कर दिया गया है, उनका नाम है मनिंद्र मोहन श्रीवास्तव। तो ये नाम आपको ध्यान रखना है। फिर देखिए ईआरसीपी पर केंद्र मध्य प्रदेश राजस्थान के मध्य जो है त्रिपक्षीय समझौता हो गया। ईआरसीपी क्या है ये आपको पता होना चाहिए, आरएस मेंस में भी क्वेश्चन आया था। ईस्टर्न कैनाल प्रोजेक्ट जो है हमारा उसको लेकर के जो है ये जो है एक समझौता त्रिपक्षीय ट्राइपार्टी एग्रीमेंट जो है वो साइन किया गया है। इसको भी हम आगे डिटेल से देखेंगे। फिर यहाँ टाइम पत्रिका की सूची है, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की संयुक्त अरब अमीरात यूएई और कतर की यात्रा है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये हम आगे जो है फैक्चुअल जो इसके अंदर कुछ बातें हैं वो हम फर्दर जो है मैगजीन में देखेंगे। पेपर लीक और नकल रोकने वाला विधेयक संसद में पारित हुआ है, तो ये काफ़ी कहते हैं इंपॉर्टेंट यहाँ पर चीज़ है जो पहली बार इस प्रकार का जो है कोई बिल यहाँ पर पारित किया गया है। फिर देखिए इसरो का मौसम उपग्रह इनसेट थ्री डी एस कक्षा में सफलतापूर्वक स्थापित किया है। स्पेस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड जो भी खबरें होती है उनको विशेष रूप से आप पढ़िए पढ़िएगा, क्योंकि उसमें जो वर्ड्स होते हैं उनको लेकर के डायरेक्टली वो पूछ लेते हैं कि भाई जैसे अभी हम एक सैटेलाइट का नाम पढ़ेंगे, हमारे भारत की जासूसी सैटेलाइट है उसको लॉन्च किया गया है, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। और यहाँ पर देखिए एक और जो सर्वेक्षण जहाज़ है इसके बारे में मैंने कल ही आपको बताया था जब हम जनवरी वाली chronology space and defence technology वाला पढ़ रहे थे। तो I N S Sandhayak क्या है, तो ये एक सर्वे वेसल है और भारत का सर्वे वेसल है पहला, तो ये I N S Sandhayak के बारे में आपको पता होना चाहिए। इसको नौसेना के अंदर अभी शामिल कर लिया गया है। तो फ्रेंड्स ये था एक थोड़ा सा हाईलाइट, और अब हम पढ़ेंगे जो मेन हमारा आर्टिकल वाइज जो चीज़ें हैं उसको हम देख लेते हैं। अब देखिए जो फर्स्ट न्यूज़ है वो है हमारे भारतीय जो व्यापारी हैं जिनका नाम है सुनील मित्तल, उनको भारतीय ये भाई भारतीय एंटरप्राइजेज जो कि एक मोबाइल सेवा प्रदाता कंपनी है, मोबाइल सर्विस प्रोवाइडर कंपनी है, उसके जो संस्थापक हैं सुनील मित्तल, इनको नाइटहुड की उपाधि से सम्मानित किया गया है। तो ये नाइटहुड की उपाधि पाने वाले जो है वहाँ के जो किंग चार्ल्स थर्ड से ये उपाधि पाने वाले भारत भारत के पहले शख्स हैं ये। और इनको किस उपलक्ष्य में ये नाइटहुड की सम्मान दिया गया है कि इन्होंने जो है ब्रिटेन, यूके और भारत के जो व्यापारिक संबंध है उसमें इन्होंने विशेष योगदान दिया है, इसलिए ये सम्मान, इस सम्मान से या नाइटहुड की उपाधि से इनको सम्मानित किया गया है। तो ये देखिए कि ये सम्मान पाने वाले पहले हैं और ये काफ़ी बड़ा सम्मान है, काफ़ी उच्चस्थ सम्मान है ब्रिटेन की तरफ से। तो ये हमारे भारतीय जो है भारतीय एंटरप्राइजेस के जो संस्थापक हैं सुनील मित्तल, उनको ये पुरस्कार दिया गया है। बस आप इतना ध्यान रखिएगा, इसमें यही चीज़ आपको अंडरलाइन करनी है जो मैंने आप लोगों के लिए इसमें कर दी है। अब चलते हैं वन लाइनर currentaffairs को लेकर के। तो सबसे पहले देखिए हमारे नए लोकपाल जो हैं उनको अपॉइंट कर दिया गया है। उनका नाम क्या है पता होना चाहिए। तो न्यायमूर्ति अजय मणिक राव खानविलकर जो हैं, जस्टिस अजय मणिकराव खानविलकर जो हैं हमारे नए लोकपाल होंगे। और आप ये देखिए कि लोकपाल को लाने के लिए, Lokpal is like an ombudsman. Ombudsman मतलब कि जो शिकायती संस्था होती है, एक सर्वोच्च जो पद होते हैं उनके लिए जो है रिड्रेसल मैकेनिज्म है। और इसके लिए 2011 में आपको याद हो तो अन्ना हज़ारे आंदोलन भी किया गया था। और उसके बाद 2013 के अंदर एक्ट ला करके जो है इस, इसको क्रिएट किया गया, लोकपाल और लोकायुक्त एक्ट लाया गया। तो राज्यों के लिए तो लोकायुक्त होते हैं और जो हमारा कंट्री है सेंटर के लिए जो है लोकपाल का अपॉइंटमेंट किया जाता है। इसका अपॉइंटमेंट जो है एक सेलेक्ट कमेटी के द्वारा सुझाव देकर के दिया जाता है, जिसमें प्राइम मिनिस्टर खुद भी सदस्य होते हैं और उसके अलावा जो प्रेसिडेंट होता है वो इस लोकपाल को अपॉइंट करता है। इसके काफ़ी ड्रॉबैक्स भी हैं और काफ़ी जो है इसके मेरिट्स भी हैं, उन सभी को जो है मेंस पर पर्सपेक्टिव से पढ़ते हैं और पढ़ना भी चाहिए, क्योंकि हमारे आर एस मेंस के अंदर जो है हमको लोकायुक्त पढ़ना है। लोकायुक्त के बारे में मैं बताऊँ तो राजस्थान में जो लोकायुक्त है वो 1973 में जो है इस पोस्ट, इस संस्था को क्रिएट किया गया था। सबसे पहले महाराष्ट्र के अंदर जो है लोकायुक्त एक्ट जो है वो पास किया गया था। ठीक है, तो ये कुछ ऐतिहासिक बातें हैं। तो नाम याद रखिएगा कि जस्टिस अजय माणिकराव खानविलकर जो है वो अब हमारे नए लोकपाल जो है वो बनाए गए हैं। फिर देखिए नेक्स्ट जो है, सो ये आप ध्यान रखिएगा लोकपाल अध्यक्ष के बारे में। अच्छा, पहले लोकपाल अध्यक्ष कौन थे? तो पहले पिनाकी चंद्र घोष थे, ये भी आपको पता होना चाहिए। ये दूसरे लोकपाल अध्यक्ष हैं अजय माणिकराव खानविलकर। चलते हैं नेक्स्ट पे। तो मतदाताओं को मताधिकार का प्रयोग करने के लिए जो यूथ है वो अपना वोट दे, उसके लिए एक अभियान चलाया गया जिसका नाम है मेरा पहला वोट देश के लिए। क्योंकि नए जो युवा होते हैं वही पहला वोट देते हैं, एटीन प्लस जो है, तो मेरा पहला वोट देश के लिए, ये उनके लिए प्रोग्राम चलाया गया है। तो इतना कोई खास नहीं है, लेकिन ध्यान रह जाए बस। फिर देखिए अल्जीरिया, अल्जीरिया कहाँ पे पड़ता है? अफ्रीका आपने देखा होगा, अफ्रीकन कॉन्टिनेंट, ये अफ्रीकन कॉन्टिनेंट है। तो यहाँ पर लीबिया, इजिप्ट है और यहाँ अल्जीरिया पड़ता है, यहाँ मोरक्को है। तो अल्जीरिया के अंदर जो है दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी मस्जिद का निर्माण किया गया है, जिसका नाम है अल्जीयर्स की ग्रैंड मस्जिद या जामा अल जा, जाजोर, ये इसका नाम है, ये स्थानीय नाम है। ये दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी मस्जिद है। तो नाम थोड़ा ध्यान रखिएगा क्योंकि पूछ लेगा वो कि ये वाली जो मस्जिद है ये कौन से देश में है, तो ये एक अफ्रीकन देश है अल्जीरिया, वहाँ पर इसका निर्माण किया गया है। तो जामा अल जाजोर ये तीसरी सबसे बड़ी मस्जिद है विश्व की और इसको जो है अल्जीरिया में इसका निर्माण किया गया है। फिर देखिए पांच हस्तियों को भारत रत्न प्रदान करने की घोषणा की गई है और इसके साथ ही अब जो है ये संख्या 53 हो गई है। 53 लोगों को अब तक भारत का सर्वोच्च जो सम्मान है, भारत रत्न सम्मान, वो दिया जा चुका है। तो एक एम एस स्वामीनाथन है जो कि ग्रीन रेवोल्यूशन से संबंधित है, वो अभी हमारे बीच में नहीं रहे हैं, पोस्टुमसली उनको ये पुरस्कार दिया जा रहा है। पी वी नरसिम्हा राव, लालकृष्ण आडवाणी, कर्पूरी ठाकुर और चौधरी चरण सिंह, इन सभी को जो है भारत रत्न से नवाजा जाने की घोषणा की गई है। ना, पांचों के नाम आप ध्यान रखिएगा।
फिर देखिए कांग्रेस, अभी आपको पता है कि जो है राज्यसभा चुनाव हुए थे, तो क्रॉस वोटिंग के कारण कांग्रेस प्रत्याशी अभिषेक मनु सिंघवी को पराजित करने के बाद हिमाचल प्रदेश से जो है कौन जीत करके आए हैं, तो हर्ष महाजन भाजपा से। अब हालाँकि देखिए ऐसे क्वेश्चन तो एग्जाम में नहीं पूछा जाता है, लेकिन ठीक है थोड़ा जनरल नॉलेज के लिए, जैसे कि अभी ये पता है सोनिया गांधी जी जो है वो राजस्थान से उन्होंने जो है राज्यसभा चुनाव जीता है। फिर ये मैंने आपको बता दिया था दादा साहब फाल्के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव, सर्वश्रेष्ठ फिल्म कौन सी है इस बार की, तो जवान है। फिर देखिए आगे 28 फरवरी को क्या मनाया जाता है, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस। आपको पता है सीवी रमन इफेक्ट आपने पढ़ा होगा, रमन इफेक्ट के बारे में नहीं पढ़ा हो तो अगर आप आर एस मेंस का सिलेबस देखेंगे तो आपको वैज्ञानिकों के बारे में पढ़ना है, तो सीवी रमन के बारे में आप वहाँ पर भी पढ़ेंगे। तो रमन इफेक्ट जिसको आप वो लाइट इफेक्ट भी कहते हैं, तो उनके जन्म दिवस को 28 फरवरी को जो है राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के रूप में मनाया जाता है। और इस बार की जो थीम थी वो थी विकसित भारत के लिए स्वदेशी तकनीक, ठीक है, indigenous technology for developed country, developed India या जो भी आप कहें, तो उस आ, ये इसका थीम था, तो थीम थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। फिर देखिए थाईलैंड के पटाया में बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन के द्वारा पैरा बैडमिंटन विश्व चैंपियनशिप का आयोजन किया गया था। इसमें भारत ने कुल 18 पदक जीते हैं, ठीक है। तो अभी हम स्पोर्ट्स से रिलेटेड बैडमिंटन, क्रिकेट और टेनिस, इसके बारे में कई सारे फैक्ट्स इसी पेज में पढ़ेंगे, तो सभी को आप याद रखिएगा। तो हालाँकि ये तो थोड़ा जनरल फैक्ट है कि भारत ने कितने पदक जीते, ऐसा क्वेश्चन तो कमी आने की संभावना है, लेकिन फिर भी ध्यान रखिएगा अठारह पदक यहाँ पर जीते हैं। फिर देखिए solar energy corporation of India limited ने भारत की सबसे बड़ी बैटरी ऊर्जा भंडारण प्रणाली को कहाँ पर स्थापित किया है, तो ये इंपॉर्टेंट है। छत्तीसगढ़ का राजनांदगांव जो है वहाँ पर जो है सबसे बड़ी, जो भारत की सबसे बड़ी बैटरी ऊर्जा भंडारण प्रणाली है उसको वहाँ पर स्थापित किया गया। कहाँ पर किया है, राजनांदगांव छत्तीसगढ़ में। फिर ये मैंने आपको पढ़ाई दिया है। फिर देखिए जमात इस्लामी जो जम्मू कश्मीर का जो एक आतंकी संगठन है इसको दोबारा से प्रतिबंधित कर दिया गया है और उस संगठन पर पहली बार कब प्रतिबंध लगाया गया था, तो 2019 में इस पर प्रतिबंध लगाया गया था। अब देखिए अट्ठावनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार ये हमने पढ़ लिया है, तो दो जनों को दिया जा रहा है, एक तो प्रसिद्ध गीतकार गुलजार उर्दू साहित्य में और दूसरे हैं संस्कृत के विद्वान जगत गुरु रामभद्राचार्य, दोनों के नाम आपको ध्यान रखने हैं। फिर है किस प्राकृतिक स्थल को उड़ीसा का चौथा जैव विविधता विरासत स्थल जो है वो नामित किया है, तो ये गुप्तेश्वर वन है, ठीक है। तो गुप्तेश्वर वन जो है इसको बायोडाइवर्सिटी साइट जो है वो घोषित किया है। एक एक्ट है फ्रेंड्स जिसको बायोडाइवर्सिटी एक्ट कहा जाता है 2002 का, उसके तहत ऐसा कोई भी स्थान जहाँ पर यूनिक फ्लोरा एंड फौना हो, यानी कि जहाँ की प्रजातियाँ वहाँ पर थ्रेटेंड या की स्टोन स्पीशीज़ निवास करती हों, ऐसी जगह को जो है राज्य सरकार बायोडाइवर्सिटी साइट जो है वो घोषित कर सकती है। तो इसी प्रकार से या इसी परिप्रेक्ष्य में उड़ीसा की सरकार ने अपने वहाँ पर जो गुप्तेश्वर वन है उसको जो है बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट जो है वो डिक्लेयर किया है। सेक्रेड ग्रुप्स का नाम भी आपने सुना होगा, तो वो भी यहाँ पर बहुत सारे हैं, तो उनको प्रोटेक्ट करने के लिए इसको एक साइट के रूप में जो है ऑफिशियल गैजेट में नामित किया है।
फिर क्योंकि देखिए अब एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लेगा गुप्तेश्वर वन जिसको कि हाल ही में बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट घोषित किया है, तो ये कौन सी जगह स्थित है, कौन से राज्य में स्थित है, ये आपको पता होना चाहिए। तो ये उड़ीसा के अंदर स्थित है। अब अमेरिका की कौन सी कंपनी चंद्रमा पर सॉफ्ट लैंडिंग करने वाली पहली निजी वाणिज्यिक कंपनी बन गई है? ठीक है, फर्स्ट प्राइवेट कमर्शियल कंपनी बनी है जिसने चंद्रमा पर सॉफ्ट लैंडिंग की है। भाई गवर्नमेंट की तरफ से तो होती है, ये प्राइवेट कमर्शियल कंपनी है। इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है इंट्यूएटिव मशीन्स। क्या नाम है इसका? इंट्यूएटिव मशीन्स। तो ये भी ध्यान रखिएगा। फिर देखिए I triple E, I triple E, ये I triple E क्या मतलब हुआ इसका? इसका मतलब है इंडियन इलेक्ट्रॉनिक्स इलेक्ट्रिकल इंजीनियर्स। तो ये एक तरीके से डिपार्टमेंट है और इस ये केरल का एक डिपार्टमेंट है जिसके इसरो अध्यक्ष एस सोमनाथ को जो है इसमें एक पुरस्कार से सम्मानित किया है। उस पुरस्कार का नाम है के पी पी नाम्बियार पुरस्कार। तो ध्यान रखिएगा के पी पी नाम्बियार पुरस्कार किसको दिया गया है? इसरो के जो अध्यक्ष हैं एस स्वामीनाथन, उनको ये पुरस्कार दिया गया है। फिर देखिए गुजरात के ओखा में, गुजरात में ओखा मुख्य भूमि और बेट द्वारिका द्वीप को जोड़ने वाले देश के किस सबसे लंबे केबल आधारित सेतु का उद्घाटन प्रधानमंत्री जी के द्वारा दिया किया गया है? तो सुदर्शन सेतु है जिसका कि उद्घाटन किया गया है। और आज के न्यूज़पेपर में मैं देख रही थी कि कलकत्ता के अंदर, कोलकाता के अंदर, कलकत्ता मुँह से निकल, कोलकाता के अंदर जो है पहली जो वाटर मेट्रो है उसका उद्घाटन भी प्रधानमंत्री जी के द्वारा किया गया है। तो ये भी, ये भी करंट में था, तो ध्यान रखिएगा। एक तो सुदर्शन सेतु जो कि गुजरात में ओखा मुख्य भूमि को बेट द्वारिका द्वीप से जोड़, जोड़ेगा, ये सबसे लंबा केबल आधारित सेतु है, ठीक है, तो ये गुजरात में है। फिर देखिए ये मैंने आपको बताया था कि ग्रैमी पुरस्कार अभी हमारे भा-, भारत के पाँच जो संगीतकार हैं, गीतकार हैं, उनको दिया गया है, जिनके नाम है शंकर महादेवन, जाकिर हुसैन, गणेश राजगोपालन और विनायक राम। और इनका जो एल्बम है उसका नाम है दिस मोमेंट, ठीक है। और ये जो है शक्ति नाम का एक वैसे इनका एल्बम है, शक्ति एल्बम, जिसमें आठ के करीब जो है वो गीत हैं। और दिस मोमेंट जो है उसके लिए ये पुरस्कार इनको बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक एल्बम के लिए पुरस्कार दिया गया है। तो शक्ति, सॉरी इनका एल्बम नहीं है, शक्ति इनके बैंड का नाम है, सॉरी शक्ति इनके बैंड का नाम है। और उसके अंदर दिस मोमेंट करके ये एल्बम है जिसको कि ये पुरस्कार दिया गया है। तो ग्रैमी पुरस्कार है और पाँच हमारे यहाँ संगीतकारों को दिया गया है, इनके नाम आप ध्यान रखिएगा। फिर देखिए नेक्स्ट है, इसरो ने अपना एक मौसम सैटेलाइट जो है वो लॉन्च किया है, मौसम की जानकारी रखने वाले सैटेलाइट को लॉन्च किया है, उसका नाम है इनसैट थ्री डी एस। तो इनसैट थ्री डी एस करके अगर वो पूछ ले कि ये क्या है, निम्न में से किस चीज़ के लिए लॉन्च किया गया है, तो मौसमी सैटेलाइट है और इसको जियो सिंक्रोनस जो हमारा ऑर्बिट है वहाँ पर इसको स्थापित किया गया है। इसके बारे में और डिटेल में हम पढ़ेंगे जब स्पेस एंड डिफेंस टेक्नोलॉजी वाला पोर्शन पढ़ेंगे। फिर नेक्स्ट देखिए, कौन सी कंपनी के द्वारा भारत का पहला निजी जासूसी उपग्रह, आप जानते हैं प्राइवेट जो है इन्वेस्टिगेशन सैटेलाइट जो है लॉन्च किया गया है, तो टाटा के द्वारा जो है इसको लॉन्च किया गया है। T A S L, Tata advance system limited, T A S L के द्वारा भारत का पहला निजी जासूसी उपग्रह लॉन्च किया गया है और इसको लॉन्च करने का कार्य जो है स्पेस एक्स, जो एलॉन मस्क की कंपनी है, उसने किया है। तो लॉन्च स्पेस एक्स के द्वारा किया है, बनाया किसने है इसको, तो भारत का टी ए एस एल जो है उसने इसको निर्मित किया है।
फिर देखिए प्रधानमंत्री जी ने अभी आपको पता है यूएई की यात्रा पे, कतर की यात्रा पे ये हैं, तो अबू धाबी के अंदर पहले हिंदू मंदिर का उद्घाटन किया है, उसका नाम क्या है? तो उस मंदिर का नाम B A P S short में यहाँ पर लिखा है, ये नाम है बोचसनवासी अक्षर पुरुषोत्तम स्वामीनारायण संस्था मंदिर। तो याद रह जाए तो ठीक है। तो ये कहाँ पर है ये पता होना चाहिए। तो अबू धाबी के अंदर जो है इस मंदिर का उद्घाटन किया गया है, वहाँ का पहला हिंदू मंदिर है ये। फिर देखिए विश्व तीरंदाजी द्वारा किस भारतीय युवा तीरंदाज को breakthrough archer of the year का पुरस्कार मिला है? ठीक है, तीरंदाजी में एक बहुत ही अच्छा सम्मान है breakthrough archer of the year, और ये हमारे भारत की अदिति स्वामी को दिया गया है। ठीक है, तो नाम पूछ लेंगे क्योंकि देखिए ये आपके स्पोर्ट्स में है या फिर पी I N यानी पर्सन इन न्यूज़ के नाम पर भी ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो अगर रिसेंट कोई एग्जाम्स हो तो ऐसे पर्सन इन न्यूज़ वाले क्वेश्चंस को अच्छे से पढ़ के जाइएगा। ये जो इसीलिए मैं हाईलाइट्स को बहुत अच्छे से पढ़ाती हूँ ताकि आपको इसमें से भी एक दो क्वेश्चंस जो है वो देखने को मिलेंगे। फिर देखिए नेक्स्ट है, हाँ थाईलैंड के अंदर अभी जो है, थाईलैंड आपने सुना है, थाईलैंड में जो है भगवान बुद्ध के जो अवशेष हैं उनकी एक प्रदर्शनी तरीके की लगाई गई थी राष्ट्रीय संग्रहालय में उनको संरक्षित करने के लिए जो उनके अवशेष हैं उनको वहाँ पर दिखाया गया था। तो वहाँ पर एक दिवस मनाया जाता है इसके उपलक्ष्य में, इसका नाम है माखाबूचा दिवस। ठीक है, तो ये माखाबूचा उत्सव है, दिवस उत्सव है, ये थोड़ा ध्यान रखिएगा कहाँ का है, तो थाईलैंड का है। और इसको, इसके बारे में और डिटेल में हम आगे जो हमारा राष्ट्रीय परिदृश्य है वहाँ पर भी पढ़ेंगे। अच्छा, काजी नेमू जिसको खट्टा नींबू भी कहते हैं, कौन सी राज्य सरकार ने इसे अभी अपना राज्य फल घोषित किया है? तो असम की जो सरकार है उसने अपने राष्ट्र राजकीय राजकीय जो फल है वो काजी नींबू को डिक्लेयर किया है। फिर देखिए अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन I S A, इसके बारे में आप जानते ही हैं, फ्रांस और भारत ने मिलकर के जो है इसकी स्थापना 2015 में की थी, जिसमें जितने भी ट्रॉपिकल कंट्रीज़ है जो इक्वेटर पे आते हैं वो इसके सदस्य देश बन सकते हैं। तो अभी इसका 119वां जो सदस्य बना है वो माल्टा है। तो माल्टा की राजधानी क्या है, कहाँ पर ये देश पड़ता है, इसके जो ज्योग्राफिकल लोकेशंस है वो आप कमेंट सेक्शन में शेयर कीजिएगा। कमेंट सेक्शन में आप फालतू की बातें तो बहुत शेयर करते हैं, आप जानते नहीं है कि मेरा पूरा नाम एडवोकेट रितेंद्र कंवर शेखावत है, तो कुछ आप लिखते हैं तो सोच के लिखा करिए, ठीक है। तो मैंने कल कई, कई कमेंट्स को डिलीट भी किया है, मेरे को पता है कि मैंने आ, लेट कर दी है दो मैगज़ीन को, लेकिन कुछ पर्सनल रीजन्स है जिसकी वजह से मैंने ये डिले किया है। बाकी मैं पूरी तरह कमिटेड हूँ आपको टाइमली जो है मैगज़ीन प्रोवाइड कराने में। तो कमेंट करें तो बड़ा अच्छे तरीके से आप सोच समझ के किया कीजिएगा। मैं जैसे आपको भाई बहन समझती हूँ अपना, वैसे आप भी जो है उसको थोड़ा सा मद्देनज़र रखिए, ठीक है। फिर देखिए नेक्स्ट है, मैं देखिए अपने परेशानी इसलिए नहीं बताना चाहती क्योंकि आपका समय व्यर्थ ना हो, क्योंकि जब कोई समय ख़राब करता है तो एक तरीके से बहुत गुस्सा आता है कि पढ़ने आए थे और हमें आपकी <laughs> दिक्कतें हमारे जीवन में भी बहुत है, तो इसलिए मैं कुछ शेयर नहीं करती हूँ। तो उसका आप थोड़ा सा लिहाज कीजिए, कमेंट सेक्शन अच्छा रखिए। और कोई अगर गलत कमेंट करता है तो मैं आप लोगों से उम्मीद करती हूँ, अगर आप मेरी वीडियो को थोड़ा भी लाइक करते हैं, मैंने कभी आपसे ये नहीं कहा कि आप सब्सक्राइब कीजिए, फॉलो कीजिए, ये कर लीजिए, वो कर लीजिए, लेकिन मैं इतना चाहती हूँ कि थोड़ी सी इसका डेकोरम बना रहे। अगर कुछ कोई गलत कहता है तो आप कृपया करके कोई उसको वहाँ पर ही लिखें, ताकि मुझे उसके कमेंट डिलीट ना करने पड़े। और फिर देखिए, ज़्यादा कोई ऐसे कमेंट करता है तो फिर कार्रवाई करना भी जायज़ है। तो खैर ठीक है, चलिए आगे स्टार्ट करते हैं। 2023 का wild life photographer of the year people's choice award, people choice award काफ़ी एक प्रतिष्ठित पुरस्कार है और एक ब्रिटिश फोटोग्राफर को ये दिया गया है इस बार का। तो नीमा सरी खानी ये पुरस्कार, ये जो व्यक्ति हैं इनको ये फोटोग्राफर है, ब्रिटिश फोटोग्राफर, उनको ये पुरस्कार दिया गया है। जो, जो मैंने टिक लगाए हैं या जहाँ जिन पे मैंने स्टार बनाया है तो वो तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उनको तो आपको पढ़ना ही पढ़ना है। जब आप सेकंड थर्ड रिवीजन करें तो अच्छी तरीके से उनको जो है आप पढ़ी पढ़ना, क्योंकि उनमें से क्वेश्चन जो है वो ज़रूर बन करके एग्जाम में आता है, मतलब पोस्ट प्रोबेबली ऐसे क्वेश्चन आते हैं, कोई <laughs> गारंटी तो है नहीं, लेकिन हाँ इतना ज़रूर है कि आते हैं, पूछा जा सकता है। अच्छा, महिला टेनिस खिलाड़ी ईगा स्वातेक जो है उन्होंने कतर ओपन का खिताब लगातार कौन सी बार जीता है? तो तीसरी बार लगातार जो है उन्होंने ये पुरस्कार जीता है। ईगा स्वातेक के बारे में हम कई बार पढ़ते हैं, जो हम यूएस ओपन और इनमें कई बार वो जीती भी हैं, तो ग्रैंड स्लैम उन्होंने जीते हैं। तो ईगा स्वातेक जो है कतर ओपन लगातार इन्होंने कितनी बार जीता है इस बार? तीसरी बार। आ, फिर देखिए, हाँ अच्छा, अब ये जो राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार होते हैं, नेशनल फिल्म अवार्ड्स, जैसे हमने पीछे तो दादा साहब फाल्के फिल्म अवार्ड्स के बारे में पढ़ा है, वो नहीं, ये एक राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार होते हैं, नेशनल अवार्ड्स होते हैं। तो इसमें दो कैटेगरीज होती थी, एक तो नरगिस दत्त के नाम पर एक पुरस्कार होता था और एक इंदिरा गांधी पुरस्कार होता था। इन दोनों के ही नाम अभी जो है वो चेंज कर दिए गए हैं, रिप्लेस कर दिया है। इंदिरा गांधी पुरस्कार को अब जो है उस कैटेगरी का नाम कर दिया गया है निर्देशक की सर्वश्रेष्ठ फिल्म, ठीक है। और जो नरगिस दत्त के नाम से जो पुरस्कार दिया जाता था उसको अब कर दिया गया है पर्यावरण से संबंधित अगर कोई सबसे बेस्ट फिल्म होगी तो उसको उस कैटेगरी में अवार्ड दिया जाएगा। तो ये थोड़ा सा नाम चेंज वाली है जो चीज़ है वो भी देखने की है। फिर देखिए, world team table tennis championship में किस देश ने पुरुष और महिला टीम स्पर्धा में स्वर्ण पदक जो है वो हासिल किया? तो 2024 का जो टीटी है, टेबल टेनिस है, उसके अंदर चाइना ने जो है वो स्वर्ण पदक हासिल किया है महिला और पुरुष दोनों स्पर्धाओं में। फिर देखिए, तुर्की ने पांचवी पीढ़ी के लड़ाकू विमान को बनाने में सफलता हासिल की है। अब ये ध्यान रखिएगा, टर्की की राजधानी तुर्की है, तो वहाँ पे पांचवी पीढ़ी का लड़ाकू यानी कॉम्बैट फाइटर जेट जो है उन्होंने बनाया है। इसका नाम ध्यान रखना है, इसका नाम क्या है? कान। अब पूछ लेगा कि हाल ही में जो है ये शब्द प्रचलित में था तो ये क्या है? तो ये एक जो है लड़ाकू या कॉम्बैट जो है वो विमान है। तो ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, ये आपको ध्यान रखना है।
फिर देखिए वेटलैंड साइट अभी नई वेटलैंड्स जो है वो घोषित की गई है, जिनको आर्द्र भूमि आप कहते हैं, जो कि अपने यूनिक इकोसिस्टम के लिए उसको प्रिजर्व या कंजर्व किया जाता है। तो अभी कर्नाटक और तमिलनाडु के अंदर जो है केंद्र सरकार ने नई आर्द्र भूमियाँ, पाँच आर्द्र भूमियों को जो है वो चिन्हित किया। इनके नाम हम जो है राष्ट्रीय परिदृश्य में पढ़ेंगे। और अब जो है हमारे देश में वेटलैंड्स की संख्या कितनी हो गई है, एट्टी हो गई है। तो ये इंपॉर्टेंट है, इस पर क्वेश्चन भी आते हैं, तो ये भी आप ध्यान रखिएगा। सो यहाँ तक आज जो है हमने पढ़ लिया है हमारा जो है हाईलाइट्स है वो। अब नेक्स्ट जब हम मिलेंगे तब हम अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय परिदृश्यों को साथ में पढ़ेंगे। चैनल के साथ आप बने रहिएगा और आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने यहाँ तक जो है चैनल का साथ निभाया है। बाकी देखिए ये चैनल इकोनॉमिकली मेरे को वाइबल नहीं है, इतना प्रॉफिटेबल नहीं है। आपको लगता होगा कि मैडम के एड्स आते हैं, पता नहीं मैडम को कितना क्या मिलता होगा, ऐसा कुछ नहीं है। ये मेरा शौक़ है पढ़ाने का, इसलिए मैं यहाँ पर आकर पढ़ाती हूँ और मैं अपने हिसाब से यहाँ पर पढ़ा सकती हूँ, अपने विचारों को यहाँ व्यक्त कर सकती हूँ, इसीलिए मैंने ये चैनल बनाया है और मैं इसको बंद नहीं करूँगी। जितना मुझसे हो सकेगा उतना मैं अच्छी चीज़ डिलीवर करने की आपको पूरी कोशिश करूँगी। सो आप बने रहिएगा, आपका जो साथ है वही बहुत बड़ी चीज़ है मेरे लिए। Thank you very much all of you for listening me and for admiring me. Thanks a lot again.